8.30 को आपका एक्सिडेंट होता है और 9 o'clock आप मेंस की एक्जाम देने जा सकता है इंटर्वियू से पहले एक महिने दग आप हॉस्पिडलाइज़ है और उससे एक वीक पहले आप डेली जाके उसके प्रिपरेशन कर सकता है तो लग हैस्टू कम विथ यो उसको आना पड़ेगा और आपको IPS बनाना पड़ेगा लेकिन में एक्जाम के लिए निकला मेंस मेरा था सुबह जी एस्टी का पेपर था 8.30 को मेरा स्कूटी स्लीप हो गया मेरा लिगामेंट इंजरी हो गया लेफ्ट एंड में इंजरी था सीड से ब्लीडिंग हो रहा था लेकिन मेरे पस दो अप्शन थे मैं खड़ा हूँ आ मैंने देखा ओके माइ राइट हैंड इस सेफ एन डिसेड़ेगा और राइट था एक्जाम मेरे बस दो ही ऑप्शन थे या तो मैं वहां से उठके रोने लगू यार मेरे साथ ही ऐसा क्यू हुआ मेरा एक्जिएंट हो गया मेरा मेंस कराव हो गया और होस्पिलस जाओ या दूसरा ओप्शन था कि मैं देखू कि मैं तीन गंडे और सरवाई कर सकता हूँ हाँ कर सकता हूँ मैं मेंस के लिए एक्जाम हॉल में गया यह जितने भी फोटोग्राफ्स लगे है सर ने जैसे बताया कि जितने भी इंसान सक्सेस्फुल हुए अगर आप उसकी लाइफ स्टोरी देखेंगे तो कही ना कही एक मॉमेंट आता है जहां पे वो इंसान की जो स्ट्रगल है वो पीक पे हो जाते है इस मॉमेंट भी आपको डिसाइड करना है कि आपको वहां से यूटन लेना है या आपको वहां से आगे निकलना है इन सब लोगों ने डिसाइड किया कि उनको वहां से आगे निकलना है and that is the funda of life success उनी को मिलता है जो इस struggle वाले moment से आगे निकलने की सोचता है जब भी आपको लगे कि आपके सिरी पर बहुत मुसीबत है जब भी आपको लगे कि आप हर तरह से गिर चुके है जब भी आपको लगे कि आपके पास कोई option नहीं है तब एक चीज आप अपने दिमाग में लाएगा कि यही moment है जहां से आपकी तक्दिर बदलने वाली है क्योंकि diamond जो होता है वो जितना ज्यादा गिसता है उतनी ज्यादा उसकी value होती है सोना जो होता है वो जितना ज्यादा तपता है उतनी उसकी value होती है अगर आप जिन्दगी में तप रहे हैं, अगर आप जिन्दगी में गिस रहे हैं, अगर आपको लग रहा है कि आप हर तरह से मुसीबतों में गिरे हुए हैं, तभी आपकी जो value वो बढ़ने वाली है और यही मेरा attitude रहे है, लोग बोलते हैं कि तुम्हारी financial condition ठीक नहीं थी, पापा electrician थे, मम्मी housewife थी, diamond के कार खाने में काम करती थी, उसके बाद उन्होंने marriage में रोटिया बनाने का काम किया, और उस तरस में पढ़ा लेकिन जब मुझे पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी चीज है आपकी life में जो आप बदलना चाते हैं, and I said nothing क्योंकि वो चीजें नहीं होती मेरी life में, तो शायद आज आपके सामने में नहीं होता तो अगर life में problems है, अगर life में struggle है, जब सर ने बुदा है, struggle is a part of life, and I strongly believe in that भारत वर्ष का सपना चंद्रकुप्त ने देखा, चानक्या ने देखा, और उस भारत वर्ष को बनाने के लिए जब ये संगर्ष जारी था और तब राजा धननन्द की डॉटर दूरदरा से चंद्रकुप्त को प्यार हो जाता है, और जब चानक्या उनको बोलते हैं कि नहीं, तुम्हें उससे दूर रहना है तब चंद्रकुप्त बोलता है, आचारे कभी-कभी सोचता हूँ कि जिंदगी में या ये भारत के समराट बनने के लिए इतना त्याग, इतना बलिदान ना देना होता तो और तब चानक के रिप्लाइ करते हैं, तो हर कोई भारत का समराट होता अगर आईएस बनने के लिए, आईपीएस बनने के लिए सेक्रिफाइस करना नहीं पड़ेगा, अगर उसके लिए आपको त्याग नहीं करना पड़ेगा, तो आज पूरे इंडिया में हर गर में आपको आईएस, आईपीएस मिल जाएंगे मुझे exact date याद है, 23rd March को मेरा interview था, 28th February को मुझे hospital में admit किया गया, क्योंकि मुझे infection हो गया था, एड़ बहुत high fever था, तो IV के अलावा कोई option नहीं था 1st of March को ठीक होगे मैंने सोचा चलो डेली निकलते हैं, 2nd of March को मैं डेली पहुचा, 3rd March को वापस से tonsillitis का attack होने की वज़े से flight लेगे वापस से पालनपूर, एमदाबाद Again, hospitalization, 15th of March को I got relieved from the hospital, 16th of March को मैं देली पहुचा, और 23rd of March को I gave my UPSC interview So, एक महिने का hospitalization, उसके बाद, जब दिमाग में ये था कि मेरे साथ जो लोग interview दे रहे हैं, वो एक महिने से preparation कर रहे है And एक महिने से मैं hospital में था, again I thought, this is the moment to prove yourself I went to the interview, और पूरे इंडिया में second highest marks in interview